सो फाइनली दोस्तों आप देखोगे DCX system लिमिटेड के द्वारा अपने क्वार्टर फोर के जो आंकड़े हैं वो पब्लिश कर दिए गए हैं। तो चलिए फटाफट से देखते भी कैसे आए हैं क्वार्टर फोर के आंकड़े और क्या कुछ हमें जो अभी अनाउंसमेंट होते हुए नजर आई है इस क्वार्टर फोर में। तो चलिए यहाँ पर आप लोग देखोगे स्टैंड लोन रिजल्ट दिया गया है, लेकिन हम डिस्कस करेंगे इसका जो कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट है उसको लेकर। तो चलो फटाफट से निकालते हैं कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट हम जो ना अभी डिस्कस करेंगे, जो टोटल ऑल रुपीज़ दे रखे हैं रुपीज़ मिलियन में दे रखी है, लेकिन मैं आपको जो ना अभी करोड़ में कन्वर्ट करके बताऊंगा। यहाँ पर आपको जो ना अभी ईयर एंडेड और यहाँ पर आपको क्वार्टर एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं। अगर बात करें टोटल इनकम की या टोटल रिवेन्यू की, जो हमें देखने को मिला मार्च क्वार्टर में वो है 520 करोड़ 20 लाख का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में तीन सौ बासठ करोड़ तीस लाख का था। तो प्रीवियस क्वार्टर से आप देखोगे इसके इनकम में एक अच्छी खासी बढ़त बनते नजर आई है। वहीं अगर बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर, तो आप देखोगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर एक हज़ार दो सौ तिरासी करोड़ का हमें जो अभी रिवेन्यू देखने को मिला है इस साल, जबकि प्रीवियस क्वार्टर प्रीवियस साल में आप देखोगे एक हज़ार एक सौ चौबीस करोड़ का था। तो प्रीवियस ईयर से अब की बार आप देखोगे इसके रिवेन्यू में जंप और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी आप देखोगे रिवेन्यू में एक अच्छा खासा जंप आते नजर आया है। अगर बात करें इसके एक्सपेंसेस को लेकर यानी टोटल खर्चे, तो आप देखोगे भाई जो टोटल एक्सपेंस रहे हैं वो है अब की बार चार सौ उनहत्तर करोड़ के, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में तीन सौ बयालीस करोड़ के थे। तो प्रीवियस क्वार्टर से आप देखोगे इसके एक्सपेंस में जंप रहा है। वहीं बात करें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो एक हज़ार एक सौ सत्तानवे करोड़ के इस साल, जबकि प्रीवियस में एक हज़ार अड़तालीस करोड़ के एक्सपेंस थे। तो प्रीवियस ईयर से भी एक्सपेंस में बढ़ोतरी है, बट जो रिवेन्यू है उसके एक्सपेंस से ज़्यादा है। इसका मतलब कंपनी को फिर से प्रॉफिट हुआ है। कितना प्रॉफिट हुआ चलिए देखते हैं। अभी प्रॉफिट फॉर द पीरियड अगर मैं बात करूं तो अब की बार जो प्रॉफिट हमें देखने को मिला प्रॉफिट फॉर द पीरियड वो है भाई इकतालीस करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में सत्रह करोड़ का था। तो प्रीवियस क्वार्टर से आप देखोगे प्रॉफिट में कितना शानदार जंप रहा है, काफ़ी अच्छा हमें जो ना अभी जंप में इजाफा देखने को मिला। तकरीबन आप देखोगे दो सौ बीस परसेंट के आसपास हमें जो ना अभी इजाफा आते नजर आया है। तो काफ़ी अच्छा इसके प्रॉफिट में जंप आया है। वहीं अगर बात करें भाई प्रीवियस ईयर में, तो प्रीवियस ईयर में आप देखोगे पैंसठ करोड़ का प्रॉफिट था और अब की बार सत्तर करोड़ का। तो प्रीवियस ईयर से भी आप देखोगे प्रॉफिट में जंप आया है। तो प्रॉफिट में जंप हमें ओवरऑल काफ़ी शानदार देखने को मिले हैं। तो क्वार्टर फोर के जो आंकड़े आए हैं वो काफ़ी शानदार आए हैं। अब यहाँ से स्टॉक में तेजी बनना लाजमी है। अगर बात करें ईपीएस की तो चार रुपये पच्चीस पैसे, जबकि प्रीवियस में एक रुपये चौरानवे पैसे इसका ईपीएस था। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर आप देखोगे प्रीवियस ईयर में इसका जो ईपीएस था वो नौ रुपये और अब की बार आप देखोगे आठ रुपये चवालीस। तो ये इसके रहे रिजल्ट्स जो कि काफ़ी शानदार आते नजर आए हैं और आने वाले टाइम में इसके शेयर प्राइस में और भी अच्छी तेज़ी बनने के हमें चांस बनते नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ से एज ए लॉन्ग टर्म के लिए अगर स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में होल्ड कर रखा है तो काफ़ी अच्छी कंपनी है, अनुभवी प्रमोटर्स कंपनी के अंदर शामिल है। और यहाँ पर अगर बात करें कुछ अनाउंसमेंट्स की, तो यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके ये जो नोट्स डिटेल में दिए गए हैं इन्हें पढ़ लेना। And thank you for watching the video.